Hello guys, I am Invincible after merging with the Goddess के एपिसोड 14 में आप सभी का welcome. और एपिसोड की शुरुआत में हमको दिखाया जाता है जब अपना हीरो क्वीन की तरफ देखकर अपने मन में सोच रहा था, तो इसीलिए क्वीन ने उस जगह से भागने के लिए जेनेटिक एवोल्यूशन केव को चुना ताकि वो यहाँ पर आकर अपने एवोल्यूशन के सेकंड स्टेज तक पहुंच सके। अपने हीरो को इस तरह से घूरते हुए देखकर क्वीन उसकी तरफ पलट के देखते हुए कहती है, मेरा मियाज्मा का पॉइजन लगभग खत्म हो गया है, तो चलो ठीक है हम लोग आगे बढ़ते हैं। और दोस्तों इस जगह पर जिस तरह से क्वीन देख रही होती है वो बहुत ज्यादा हॉट लग रही थी। आपका क्या ख्याल है कमेंट में जरूर बताइएगा। और इस चीज को बोलने के बाद में क्वीन वहां पर उस केव में आगे की तरफ बढ़ने लगती है और उस केव में आगे बढ़ते हुए अपना हीरो मन में कहता है, इस केव के बाहर ज़ॉम्बीज की एक बहुत बड़ी आर्मी है और कौन जानता है कि अंदर किस तरह के सांप और भूत और मॉन्स्टर हैं, तो अगर मैं जिंदा रहना चाहता हूँ तो क्वीन को पहले इवॉल्व होने में मुझे मदद करनी होगी। और इसी तरह से कहते हुए अपना हीरो जब आगे चल के जा रहा होता है तो सामने की तरफ एक बहुत बड़ा गेट दिखाई देता है जिसके ऊपर एक एराई फॉर्मेशन बना होता है और उस जगह पे चारों तरफ बहुत ढेर सारे कंकाल पड़े होते हैं। क्वीन वहां पर आगे बढ़ने लगती है उस एराई फॉर्मेशन को एक्टिवेट करने के लिए और तभी वहां पर उस एराई फॉर्मेशन को देखते हुए कहती है, ये वो कोर है जहां पर जाकर एवोल्यूशन की पावर रिलीज होती है। पास्ट में बहुत ढेर सारे किंग एवोल्यूशन में फेल हो गए, क्या एवोल्यूशन के दूसरे स्टेज के सीक्रेट को समझना इतना कठिन है? और दूसरे साइड में दोस्तों जो अपना हीरो होता है वो एक कंकाल को पकड़े होता है और अपने हीरो के पीछे दो आंखें चमक रही होती हैं। जैसे ही क्वीन ने ये चीज कहा होता है तभी अचानक से वो जो आंखें चमक रही थी दोस्तों उसके पीछे से एक बहुत बड़ा एक मॉन्स्टर बाहर निकल के आता है जिसकी बॉडी पूरी तरह से फ्लेम में कवर होती है। और तभी हमें बताया जाता है ये जो बीस्ट है ये यहाँ का गार्डियन है जिसकी क्लास के बारे में कोई जानकारी नहीं है। और वो बीस्ट अपने हीरो के पास में आकर बहुत तेजी से रोर कर रहा होता है जिसको देखने के बाद में अपना हीरो वहाँ पे घबराते हुए चिल्ला के कहता है, धत तेरे की ये क्या, क्या इस मॉन्स्टर के चलने पर आवाज नहीं आती है, हमें पता क्यों नहीं चला? और अपने हीरो के ऐसा कहते ही दोस्तों वो जो गार्डन बीस्ट होता है उसने अपने हीरो और क्वीन के ऊपर अपने पंजों से अटैक कर देता है। लेकिन तभी अचानक से क्वीन वहां पर अपने हीरो का हाथ पकड़ते हुए उसके अटैक से डॉज कर लेती है। लेकिन तभी अपना हीरो वहां पर कुछ देखते हुए बहुत ज्यादा शॉक्ड हो जाता है और तभी हमको पता चलता है उस गार्डन बीस्ट की बॉडी में एक स्पिरिचुअल स्टोन होता है जो कि अपने हीरो को दिखाई देने लगता है, जिसको देखने के बाद में अपना हीरो क्वीन के सामने चिल्ला के कहता है, अरे वो देखो उस बीस्ट के पेट के अंदर एवोल्यूशन कोर है। अपने हीरो की ये बात सुनने के बाद में जो अपनी क्वीन होती है वो उस गार्डन बीस्ट के ऊपर बहुत ढेर सारे अटैक करते हुए आगे बढ़ जाती है, जिसके इफेक्ट के कारण गार्डन बीस्ट के ऊपर बहुत ज्यादा जख्म हो जाते हैं। और साथ ही हमको दिखाया जाता है क्वीन ने जब गार्डन बीस्ट के ऊपर अटैक करा होता है तो उस गार्डन बीस्ट का जो एवोल्यूशन कोर होता है वो जमीन पे गिर जाता है और क्वीन उसको उठाने के लिए आगे की तरफ बढ़ रही होती है। जब गार्डन बीस्ट देखता है कि उसका एवोल्यूशन कोर वहाँ पे क्वीन ने बाहर निकाल लिया है तो वहाँ पर बहुत ज्यादा वो गुस्साते हुए क्वीन के ऊपर अटैक करने के लिए आगे बढ़ने लगता है। गार्डन बीस्ट को इस तरह से अटैक करते हुए देखकर अपना हीरो नीचे गिरे हुए चिल्ला के कहता है, अरे नहीं ये क्या, इसकी फिजिकल बॉडी बिल्कुल हुआ हुई की तरह है जो कि तुरंत अपने जख्मों को हील कर रहा है और अब इससे निपटना बहुत ज्यादा कठिन हो जाएगा।
जैसे ही वहां पर क्वीन देखती है कि वो गार्डन बीस्ट फिर से उसके ऊपर अटैक करने वाला है, तभी वहां पर क्वीन अपनी फिर से एक स्किल को यूज करते हुए उस गार्डन बीस्ट के ऊपर अटैक करते हुए उसकी बॉडी के आर पार निकल के आ जाती है। लेकिन जब अपना हीरो उस गार्डियन बीस्ट को अच्छे से देखता है तो उसको देखने में वो एक किटी की तरह लग रहा था, जिसको देखने के बाद में अपने हीरो के मन में एक आइडिया आता है और अपना हीरो अपने मन में ही कहता है, वैसे देखा जाए तो ये गार्डियन बीस्ट बहुत बड़ा है, लेकिन इसकी बॉडी की जो संरचना है वो एक बिल्ली की तरह है। हाँ मैं समझ गया मुझे क्या करना है। और इस चीज को समझने के बाद में अपने हीरो को एक बहुत बढ़िया आइडिया आता है और अपने हाथ में वो अपनी स्किल को एक्टिवेट करते हुए क्वीन से कहता है, क्वीन पहले अब आप रेस्ट कर लीजिए और आपको ये खुद करने की जरूरत नहीं है और अब मुझे इससे डील करने दो। और इस बात को कहने के बाद में अपना हीरो वहां पे एक खूब ऊंची जंप लगाते हुए उस बिल्ली के ऊपर से नीचे की तरफ जाते हुए कहता है, चलो फिर ठीक है, अपना काम करने का समय आ गया है। तुम काम करते समय जिद्दी नहीं हो सकते, अगर तुम इसे और ज्यादा हार्ड बनाने की कोशिश करते हो तो बस धीरे से करो, आखिरकार हमारे पास भी अभी भी एक साइड है। अपने हीरो की ये बात सुनने के बाद में वो जो गार्डन बीस्ट होता है वहां पे गुस्सा रहा होता है, लेकिन तभी अचानक से जो अपना हीरो होता है ऊपर से जंप लगाते हुए सीधे गार्डन बीस्ट के ऊपर आकर वहां पर कुछ अपनी स्किल को यूज करने लगता है। और जैसे ही अपने हीरो ने वहां पर उस गार्डन बीस्ट के ऊपर अपनी स्किल को यूज करता है दोस्तों, तो हमको पता चलता है अपने हीरो ने वहां पर गार्डन बीस्ट के ऊपर खुजलाना स्टार्ट कर दिया था। जैसा कि आप कैट्स के बारे में जानते हैं कि उनको जो सहलाओ तो बड़ा मजा आता है, उसी तरह से इस गार्डन बीस्ट को भी अपने हीरो के खुजलाने के कारण बड़ा मजा आ रहा होता है। और अपना हीरो उसको खुजलाते हुए कहता है, अरे वाह क्या बात, अगर तुम अमीर इलाकों में औरतों के करीब जाना चाहते हो तो आपको सबसे पहले उनकी बिल्लियों और कुत्तों को देखभाल करना सीखना होगा। जब अपना हीरो उसको इस तरह से सहला रहा होता है, जो गार्डन बीस्ट होता है उसको बहुत मजा आ रहा होता है। जब वो गार्डन बीस्ट वहां पर अपने हीरो के इस तरह से खुजलाने की सर्विस का मजा ले रही थी, तभी अचानक से अपना हीरो वहां पर अपने खेल को खेलते हुए उस गार्डन बीस्ट के मुंह के पास पहुंचने के बाद में उसको खूब जोर से एक लात मारते हुए चिल्ला के कहता है, और अब मुझे अपनी सर्विसेज की पेमेंट वापस चाहिए और इसलिए एवोल्यूशन कोर को छोड़ दो। और जैसा कि आप देख सकते हैं अचानक का अटैक कितना ज्यादा पावरफुल होता है, बिल्ली की आंखें एकदम बाहर निकल आती हैं अपने हीरो के अटैक के कारण। अपने हीरो की जोर से लात मारने के कारण जो बिल्ली के मुंह में एवोल्यूशन कोर होता है वो तुरंत वहां पर उसके मुंह से छूट जाता है। बिल्ली की राल से लिपटे हुए एवोल्यूशन कोर को अपने हाथ में लेने के बाद में अपना हीरो वहां पर बड़ा खुश होते हुए कहता है, <laughs> इसे बिना किसी परेशानी के मैंने अपनी स्किल से हासिल कर लिया है और ऐसे क्रिटिकल मोमेंट में लोगों की जान बचा सकता हूँ। और इस चीज को कहने के बाद में अपना हीरो वहां पर एवोल्यूशन कोर को उसी एराई फॉर्मेशन के बीचों बीच लगाते हुए कहता है, चलो फिर ठीक है, अब आपके एवोल्यूशन के दूसरे स्टेज के सीक्रेट पर चलकर नजर डालते हैं। जैसे वहां पर अपने हीरो ने उस एराई फॉर्मेशन के ऊपर एवोल्यूशन कोर को लगाया होता है तो उसके अंदर से बहुत ढेर सारी एनर्जी रिलीज होने लगती है और साथ ही साथ दोस्तों वहां पर एक रास्ता बनना स्टार्ट हो जाता है, जिसको देखने के बाद में जो क्वीन होती है वहां पर चिल्ला के कहती है, चलो चलते हैं, ये एक एंशिएंट रूइन है।
और तभी वहां पर एंशिएंट ड्रोन के रास्ते को देखते हुए अपना हीरो कहता है, क्या ये ताइची बागवा डायग्राम नहीं है? अपने हीरो की बात सुनने के बाद में क्वीन वहां पे कहती है, क्या ताइची बागवा डायग्राम ये क्या है? क्वीन की ये बात सुनने के बाद में अपना हीरो वहां पर खूब सज धज के एक सेट के एल्डर के तरीके वहां पर बड़े एटीट्यूड में कहता है, <clears throat> हमारे हुआ और टाइस्ट की मानता है कि ताइची यिन और यान जनरेट करती है और यिन और यान ने सभी चीजों को बनाया है और जब दोनों आपस में मिल जाते हैं तो सभी चीजों को जन्म देने वाली एक एनर्जी बन जाएगी। जैसा कि कहा जाता है यिन और यान का ओरिजिन एक ही है और अगर यिन यान को जन्म नहीं देता है तो ये एवोल्यूशन नहीं होगा। अपने हीरो के ये कहने के साथ में अचानक से उस अराय फॉर्मेशन में यिन यान फॉर्मेशन बनना स्टार्ट हो जाता है और वहां पर एक साइड में अपना हीरो और एक साइड में क्वीन दोनों अपने यिन यान के जेंडर के अकॉर्डिंग वहां पर हवा में उड़ने लगते हैं, जिसको देखने के बाद में वहां पर अपना हीरो बहुत ज्यादा घबराते हुए कहता है, अरे नहीं ये क्या हो रहा है? क्या आपका कहने का मतलब है कि स्टोन टैबलेट के ऊपर जो स्क्रिप्चर लिखे हुए थे उसका रिचुअल यहाँ पर शुरू होने वाला है? जैसे अपने हीरो ने ये चीज कहा होता है तभी अचानक से वो यिन और यांग का रिचुअल होना स्टार्ट हो जाता है और धीरे धीरे करते हुए अपना हीरो और क्वीन वहां पर घूमते हुए एक दूसरे के क्लोज आने लगते हैं। जिस चीज को देखने के बाद में अपना हीरो फिर से घबराते हुए कहता है, अरे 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 ये क्या हो रहा है? अगर ये इस तरह से चलता रहा तो क्या क्वीन का एवोल्यूशन का सेकंड स्टेज मुझे निगल जाएगा? और दोस्तों जिसे भी यिन यान के स्टोरी के बारे में नहीं मालूम, मैं आपको बता दूं यहाँ पे डुअल कल्टीवेशन मतलब कि बाजाबाजी होने की बात हो रही है। और जब वहाँ पर क्वीन अपने हीरो को इतना ज्यादा क्लोज देखती है तो वहाँ पर वो अपने आप को रोक नहीं पाती और अपने हीरो के फेस के पास अपना फेस लाते हुए कहती है, मुझे एवोल्यूशन के सेकंड स्टेज पे पहुंचने के लिए आपको मेरी मदद करनी होगी। क्वीन की ये बात सुनने के बाद में अपना हीरो वहाँ पे ब्लेस करते हुए कहता है, क्या? लेकिन क्यों? जैसे ही वो दोनों एक दूसरे के क्लोज आना स्टार्ट करते हैं तो हमें दिखाया जाता है उनके अगल बगल एक ब्लू कलर की एनर्जी गैदर होने लगती है और साथ ही हमें कुछ समय बाद दिखाया जाता है एक साइड में क्वीन की एनर्जी और एक साइड में अपने हीरो की एनर्जी, मतलब कि बोले तो एक रेड एनर्जी और ब्लू एनर्जी दोनों आपस में मिक्स होना स्टार्ट हो जाती है। और मैं आपको दोस्तों बता दूं वहां पर क्वीन अपने हीरो के साथ में बाजाबाजी के लिए बहुत ज्यादा जबरदस्ती कर रही होती है, जिस कारण से अपना हीरो वहां पर बहुत ज्यादा रोते हुए कहता है, सब कुछ खत्म हो गया, मेरी इज्जत, मेरा सम्मान सब छीन लिया गया और इस बार मैं खुद इसमें शामिल हो गया, ये कैसे हो सकता है? और इसी के साथ हमारा जो राइटर है बहुत अच्छा है, वो पब्लिकली ये सब चीजों को नहीं दिखा सकता, तो इसीलिए वो अपने इस शॉट को कट करते हुए आगे की तरफ ले जाता है। और तभी हमें दिखाया जाता है अपनी जो क्वीन होती है वो एवोल्यूशन के सेकंड स्टेज में पहुंचने के बाद में जैसा वो एनर्जी का ककून बना होता है उस ककून को तोड़ते हुए अपने हाथ को बाहर निकालती है। और तभी दोस्तों हमारी क्वीन का हमें न्यू एवोल्यूशन दिखाया जाता है, जहां पर क्वीन निकलने के बाद में पहले से भी ज्यादा बहुत हॉट एंड सेक्सी लल्लन टाप पटाखा माल बन के निकलती है और अपनी बॉडी को देखते हुए क्वीन वहां पे बहुत ज्यादा खुश होते हुए कहती है, अरे वाह क्या बात, मैं तो इवॉल्व हो चुकी हूँ। और इस बात को कहते हुए अपनी क्वीन के बॉडी के अंदर से बहुत ज्यादा डार्क एनर्जी रिलीज हो रही होती है रेड कलर की। और साथ ही दोस्तों जो उसके नाखून होते हैं वो भी पहले से बहुत ज्यादा बड़े हो जाते हैं और शार्प हो जाते हैं।
जब क्वीन वहां पे बहुत ज्यादा खुश हो रही होती है, दूसरे साइड में अपने हीरो को दिखाया जाता है। जिस तरह से रजिया फंसी गुंडों में होती है दोस्तों, उसी तरह से यहाँ पर अपने हीरो के बिल्कुल कपड़े पूरी तरह से नीचे उतरे होते हैं। लेकिन अपना राइटर बहुत बढ़िया लौंडा है, उसने वहाँ पर टेक कट का स्टिकर लगाते हुए उसकी इज्जत बचा ली होती है। और हमें अपना हीरो बहुत ज्यादा चुसे आम की तरह दिख रहा होता है, जैसे कि अपनी क्वीन ने उसको बुरी तरह से जबरदस्ती कर करके उसका सारा पेट्रोल खाली कर दिया होता है। और वहां पर वो कमजोरी के हालात में कांपते हुए अपनी इज्जत को बचाते हुए कहता है, ये ये किस तरह का एवोल्यूशन का सेकंड स्टेज है जो कि बहुत ज्यादा क्रूर है। अब मैं अपनी इज्जत को कहाँ दिखाऊंगा, मैं किसी को मुंह दिखाने लायक नहीं रह गया हूँ। मेरी इज्जत को एक लड़की ने बहुत बुरी तरीके से लूट लिया है। <laughs> हेलो गाइज, नेक्स्ट एपिसोड देखने में आपको और ज्यादा मजा आने वाला है। और आपको अगर मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज गाइज मेरा सपोर्ट करें, सब्सक्राइब और लाइक जरूर करके जाएं, क्योंकि आपके एक सब्सक्राइब लाइक से मेरी वीडियो और ज्यादा अच्छे से प्रमोट हो सकती है। और इसी के साथ मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में। Thank you for watching my video, love you all.
Look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for.